हायातनगर थना चेत के बवेना में संचालित व्रद आश्रम में चार दिन पहले इलाज के अवाव में व्रद की मौत के बाद 15 गंटे तक शब पड़ रहने को लेकर व्रद आश्रम के जिम्मेदार और समाज कल्यान विभाग की बड़ी लापरवाई सामने आई तो समाज कल्यान विभाग की तरफ से व्रद आश्रम संचालित करने वाली NGO को नोटीस जारी कर इस पस्टी करन मांगा गया इसके बाद अब उत्तापेदेश राज्य महीला आयोक की उपाद्यक शुष्मा सिंग संबल पहुची जहां उपाद्यक शुष्मा सिंग एसडिम औ व्रदों की शंक्या में बड़ी हैरी-फैरी सामने आई उन्होंने व्रद आश्रम की वाडन को जमकर फटकार लगाई उसके बाद उन्होंने करमचारियों के आयकार्ट चेक किये उसके बाद उपाद्यक शुष्मा सिंग व्रद आश्रम के इस्नान घर की हालत देखने पह के बारे में पूछा तो व्रद आश्रम में लगवा मीटर चलती हुए हालत में नहीं मिला और नहीं व्रद आश्रम की बादन बिजली का बिल दिखा पाई जिसको लेकर महिला आयोक की उपाद्यक बादन पर भड़क गई और सक्त कारेवाई की चैताबनी दे दी महिला आय अब आविवास्ता में लिए उनको जल्द दुरूस्त कराने के निर्देश अधिकारी को दिये गए हैं मैं मापने व्रद आश्रम में निक्षड किया क्या मिला आपको जीटेली देखे हम लोगों का एक टागेट यह है कि जितने भी सरकार की बेनिफिश्री में आते हैं जो व्रजन आते हैं व्रद महिलाई हैं व्रद पुरुष हैं विद्वा हैं या कोई भी हैं तो सब यहां यहां से 6-6 साल की उमर से बड़ी उमर है तो यह व्रजन पेंश्री में आते हैं तो इस समय यहां पर जिला प्रॉवेश्य अधिकारी जिनके पास चाफ़ियर समाज करें अधिकारी का भी सथी मेजिस्टर साथ भी हैं तो हम लोग आपस के समय में बना के इन लोगों को जो बेनिफिच्ट्री में जो इनको पेंशिन बेनिफिच्ट्री बनाना है वो हम एक इनको करवाना चाहते हैं दूसरा टास्क हम लोगों का ये है कि जो जिनको आखों का प्रॉब्लम है तो उनका ढंक से इलाज हो जाए तीसरा यह जो उन लोगों को जहां ट्राइ साइकल नहीं मिले है तो उनको ट्राइ साइकल मिल जाए और में यहाँ पर थोड़ा लाइटिंग का इश्यू था तो वहाँ पर अभी बतर जब तक बीपीओ जाएंगे नहीं तब तक यह सून हिस्प्रित नहीं हो जाता कि यहाँ कोई कंप्लेंट नहीं है जो मेजर फेक्टर में हो थोड़ा उन से मिलना जालना उनको गलम कपड़े भी आ गए हैं जुराबे देना सेंट का मौसम है तो उसे साथ से एक वार यह देखने के जौरती कि क्या चीजे हैं क्या एनिम्ता हैं वो भविश्य में सर्दी का मौसम ह उसमें प्रॉब्लम ना आए और उनको जो भी अच्छे से अच्छा मिल सकता है वो उनको मिलें